जब आपकी गाड़ी किसी बड़ी चीज से टकराती हैं तब गाड़ी में लगी seatbelts आपकी body को सबसे पहले hold करती हैं and instantly after that airbags खुलते हैं और आपके सर को और body को projectile बनने से रोक लेते हैं ये airbags इतने जाधा कारगर होते हैं कि दुनिया में इनको एक basic feature की तरीके से mandate कर दिया गया है एक आड़ी के अंदर stable body structure हो या ना हो उसके अंदर add-ass मिलता हो या ना मिलता हो लेकिन airbags का होना mandatory माने जाता है लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि जो airbags आपकी जान बचाने के लिए जिम्मेदार हैं वहीं आपकी मौत का कारण बन सकते हैं तो मैं यापर टकाटा इंडर्स्री की बात कर रहा हूँ जो एक वक्त पर दुनिया की सबसे बड़ी airbag manufacturers में गिनी जाती थी लेकिन इस company के airbags accident के वक्त पर लोगों की जान बचाते नहीं थे उल्टा ये खुद लोगों की जान ले लिया करते थे और ये सब इतने बड़े scale पर हुआ था कि आप सोच भी नी पाओगे क्यूकि इसके अंदर Honda, Toyota, Škoda, Land Rover और Ford समेत 19 car makers शामिल थे जिनकी cars के अंदर ये airbags लगे थे और इन सभी car makers को एक एक owner को personally बुला कर free में इन सभी के airbags को बदलना पड़ा था और जिन cars के अंदर ये airbags लगे थे उनकी संक्या इतनी जादा थी कि 2008 में चालू हुआ ये worldwide recall आज तक भी चल रहा है और अभी तक 4 करोड़ cars के अंदर 6 करोड़ airbag inflators को बदला जा चुका है और अगर हम टकाटा समेत सभी involving car makers को इसमें जोड़ दें तो इसका जो नुकसान है वो बन जाता है 10 billion dollar का येस billion with b और इस लिस्ट के अंदर वो गाड़िया भी शामिल है जो इंडिया के अंदर बेची गई थी ये recall इतना जादा बड़ा बन गया कि इसे आज तक हुए जितने भी recalls है उन्हें सबसे जादा बड़ा माना जाता है लेकिन सवाल यहां पर यह उठता है कि अकाटा के एरबेक्स में ऐसी क्या दिक्कती जिससे लोगों की जाने जा रहें थी और दूसर सवाल यह भी बनता है कि जपान की इस विशालकाय कंपरी ने ऐसा किया ही क्यों वैल इस वीडियो के अंदर भी इन सभी बातों को समझेंगे लेकिन उससे पहले हमें आटो इंडस्री के थोड़े से बेसिक सो समझ लेना चाहिए वरना आगे की बात है समझ नहीं आएगी देखो जो कार मेकर्स होते हैं ने गाड़ी के सारे पार्ट्स खुद नहीं बनाते हैं जैसे की जो टिर 3 सप्लायर्स होते है रोव मेटियल प्रवाइड कर आते हैं य पिर ₹ संप्लायर्स जो जो कार ब्रेंच के साथ painter continue काम करते और वह सकती हैं और बैटरी पैक हो सकता है अब अगर मैं खुश टिर वन सप्लायर्स के एकजामपल लूँ तो यहाँ पर Bosch को हम बोल सकते हैं कि वो एक tier 1 supplier है क्योंकि वो fuel pump बनाते हैं इंडिया के अंदर काफी सारे car manufacturers के लिए Sony, Bose और Harman वगेरा भी tier 1 suppliers में आते हैं क्योंकि वो bespoke music system बनाते हैं कई car brands के लिए Brembo brakes बनाते हैं कई सारी car और two wheeler manufacturers के लिए और XITE कई सारे car makers को lead acid battery प्रोवाइड कराती है और इसी तरीके से कई सारे airbags के भी major suppliers हैं और इन में से भी जो सबसे major supplier था वो था TAKATA TAKATA ने 1930 के दशक में अपनी शुरुआट textile industry के अंदर करी थी और तब वो parachute में लगने वाले कपड़े को बनाते थे लेकिन जब World War 2 खतम हो गया तो parachute की इतनी जाद नीड नहीं थी इसलिए 1950s में TAKATA Industries अपने parachute technology का इस्तमाल करकर car की seat weld बनाने में जुट गई जिसके चलते उन्होंने 1960 में 2 point seat weld की production स्टार्ट करी और बहुत ही जल्दी वो 3 point seat weld भी लेकर आ गए जो कि एक proper seat weld बानी जाती है और देखते ही देखते हैं वो late 80s के अंदर airbag manufacturing के business में भी घुश गए क्या था कि उस टाइम पर na airbags बहुत जादा companies बनाती भी नहीं थी और बहुत जादा cars के अंदर यह आता भी नहीं था लेकिन TAKATA के पास automotive safety और textile industry डोनों का experience था इसलिए उनके लिए airbag बनाना बहुत जादा मुश्किल नहीं था और क्योंकि उनके पास first mover advantage और expertise दोनों थी इसलिए वह बहुत ही जल्दी अपने peak पर भी पहुँच गए और अपने peak पर वह दुनिया के दूसरे सबसे बड़े safety component manufacturer बन गए और दुनिया में उनके hot selling products है यानि की seatbelts है 1995 में अमेरिका की NSTSA यानि की National Highway Traffic Safety Administration ने Honda को अपनी cars को recall करने का अधिश दिया क्योंकि Honda की seatbelts में बहुत ही गतनाक दिक्कत आ रही थी जिसके चलते इनकी seatbelts अपने आप ही unlatch हो जाये करती थी और तब जो Honda के major seatbelts supplier थे ना वो थे ठकाटा जिसकी वैसे यह पूरा पूरा सेनेरियो बहुत ही जादा बड़ा बन गया और यह इतना बड़ा बन गया कि सिर्फ अमेरिका के अंदर होंडा को अपनी 85 अभी बाकी की बाते समझ में आ पाएंगी आपका जो सर है वो crash के दौरान steering wheel से सिर्फ 50 millisecond के अंदर collide कर सकता है और ऐसे में airbag को आपके सर को projectile बनने से पहले ही रोकना पड़ता है और इसलिए गाड़ी ठकराने से लेकर जो airbag खुलने का पूरा जो duration होता है ना वो कुछ स accelerate होती है यह आम बाशा में बोलू तो बहुत तगड़ा जटका लगता है अब यह जो instant acceleration होता है इसकी वेसे गाडी में आगे लगा accelerometer activate हो जाता है और यह accelerometer ACU यानि की airbag control unit को signals बेचता है जिसके बाद ACU calculate करता है कि यह जो acceleration हुआ है यह कितरा intense है और अगर को लगता है कि इंटेंसिटी काफी जादा है मतलब एक accident जैसी है तो उसके बाद एक आगे एरबैक इंफलेटर को signal बेज देता है कि भाई accident हुआ है अब खुल जाओ और जब यह signal मिलते हैं तब इंफलेटर के अंदर एक chemical reaction चालू होता है जिसे बोला जाता है ignition reaction और इस reaction का result यह होता है कि इसके अंदर से एक गैस निकलती है बड़ी तेजी से अब वह इतनी तेजी से निकलती है कि सिर्टी मिली सेकंड्स के अंदर पूरा पूरा एरबैक भर जाता है और जो टकाटा ने पूरा पूरा गेम करा है ना वह इसी एरबैक इंफ्लेटर के अंदर करा है कैसे चलो मैं बताता हूं लेकिन उससे पहले भाई सब्सक्राइब तो कर लो चैनल को चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं अब आपको इतना तो समझ में आई गया होगा कि यह जो पूरा पूरा अब क्यूंकि margin काफी जाधा कम होते हैं इसी रइस कोट्यकोँप ना काफी चैनल केuéli Krito के चीजिंग करता है जो की एक सेक Barnes और यह एर बैक को भी बहुत तरी से फुला दिया करता था लेकिन यह काफी जादा महेंगा था इसी लिए टकाटा के एंजीनेर से एक चीफ अलटर्निटिव की तलाश करने में जुट करें और उन्हें एक ऐसा कंपाउंड मिल भी गया जो स्प्लिट ऑफ सेकेंड के अंदर को फुला भी सकता था और काफी जादा सस्ता भी था और वो था अमोनियम नाइट्रेट जी हां आपने बिल्कुल सही सुना यह वही कंपाउंड है जो बहुत यह एक्स्प्लोसिव होता है और जो बिल्डेंग्स को कुछ सेकेंड के अंदर उड़ा के रख सकता है अब यह इसको फुला सकता था लेकिन इसे गाड़ी के इंदर इस्तिमाल करना काफी जादा खतरनाक था क्यूंकि इसमें जादा गर्मी और जादा सर्दी में अपने आप ही केमिकल रियक्शन होने के खत्रे रहते हैं और यह वह सारी कंडिशन है जिनमें अकसर एक कार ऑपरेट करत गया वह भी सब कुछ जानते हुए और 2001 के अंदर अपने इस नए कंपांट पर बेस्ट एरबैक्स को मार्केट के अंदर सप्लाई भी करना चालू कर दिया और बहुत ही जल्दी इन एरबैक्स ने कोरा मचाना चालू कर दिया धीरे-धीरे कई जगाहों से इन एरबैक्स की और खासकर हौंदा की कार से कुछ जाद एक्सिदेंट्स हाइं तो कई बार जब गाडी का एक्सिदेंट होता था कभी एर खुलते नहीं थे बल्की अमोनियम नाइट्रीट की वजए से तमागे साथ फट्ते थे और सिफट्ते ही नहीं थे इनके अंदर से पार्ड भी निक से उनकी टैथ हो जाती थी या फिर उनको काफी जादा सीरेस इंजिरीज होती थी और यह मेटल पार्ट कुछ इस तरीके से निकलते थे जैसा आप इस वीडियो के अंदर देख पा रहे हो गया यानि की कार एक्सिडेंट के इंदर जो चीज लोगों को बचाने के लिए अब इन बढ़ते हाथ्सों को देखकर NSTSA ने इन्वेस्टिकेशन चालू करी और इस इन्वेस्टिकेशन का पारिणाम यह हुआ कि सबी कार मेकर्स जो की टकाटा के एरबैक्स यूज कर रहे थे उन्हें रीकॉल करने का आदेश दिया गया और कार ओनर को फ्री में एरबै और टेटा जैसे 19 बड़े कार ब्रैंड शामिल थे जिन्होंने अपनी गाड़ों को रिकॉल करा और फ्री में दूसरे एरबैक्स लगा कर दिया अपने कस्टुमर्स को और इस पूरे के पूरे वर्डवाइड इंटरनेशन रिकॉल के अंदर आज तक चार करोड़ कार्स के शे करोड़ एरबैक्स बदले जा चुके हैं सोचिए मैं आपर करोणों की संख्या में बात कर रहा हूं इतनी संख्या जितनी कई देशों की आवादी भी नहीं होती है इन रिकॉल्स की वैसे टकाटा के इतना पैसा लगा कि 2018 में उसको बैंकरप सी फाइल करनी पड़ गई को बोला था कि वह सर्विस एंटर आएं और अपने एरबैक्स पदल वाएं इसके इलावा हॉंडा ने भी रिकॉल्स करें अपनी पांस यार आठ गाडियों के जिसमें की हॉंडा जैस सिटी सी आर्वी और अकॉड जैसी कार शामिल थी और शेवी ने तो 12,000 शेवी अगर आपकी गाड़ी का मेक अंड मॉडल देख सकते हैं अगर आपकी गाड़ी कहीं से इंपोर्ट हुई है या फिर वह कार मेकर ही इंडिया के अंदर यह वाले एर बैक लगा रहा था तो वह आपको पता लग जाएगा वहां से काफियत तक पता लग जाएगा मतलब इस बस इतना ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज संसीर सब्सक्राइब करिए शेयर करिए और हां यार वह बैल आइकन जो होता है घंटी उसको दरूर दबा दो वरना आपको पता नहीं लगा कि मैं वीडियो स्कॉप डाल रहा हूं और हां जाने से पहले वह कमेंट सेक्शन के अंदर टकाटा के एरबैक्स के बारे में जरूर बात करके जाना क्योंकि जब में बात करेंगे तो हमारी जो रीच है वह बढ़ेगी और लोगों को भी इंट्रेस्ट आएगा ऐसी वीडियो सेखने में होचाथा चलिए इस वीडियो में इतना ही दन् देकड़ वीडियो सेखने चलिए खड़ेगं एक रुड़ झाएगा!!